तो मित्रों नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel EV live news पर। मैं आपका दोस्त रूपचंद साहू आपका हृदय से स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। मित्रों आज 2023 खत्म हो रहा है, आखिरी दिन है और आज के दिन ये पुराने बीते हुए साल की जो भी यादें हैं, जानकारी हैं, आप लोगों ने बहुत अच्छे से देखा है और अपना प्यार देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और आने वाला साल 2024 आपके जीवन पर एकदम खुशियां बनाए रखे, आप सब लोग खुश रहें, स्वस्थ रहें और मस्त रहें। और हमारे यूट्यूब चैनल पर अपना स्नेह प्यार बनाए रखें और हमारे चैनल को खूब शेयर करें, खूब वीडियो देखें, लाइक करें और कमेंट करें। और आपके लाइक और कमेंट से हमें एनर्जी मिलती है, तभी हम आपके लिए शानदार शानदार जानकारी से भरपूर वीडियो बनाते हैं और आप तक पहुंचाते हैं। तो मित्रों आप सभी का नए साल में स्वागत है, अभिनंदन है और आप सभी का परिवार स्वस्थ, मस्त और ज़बरदस्त रहे। एकदम भगवान प्रभु राम जी आपके ऊपर पर कृपा बनाए रखें। मित्रों आज हम बात करने वाले हैं कि आपको 2024 में कौन सी इलेक्ट्रिक auto rickshaw लेनी है, कौन सी लेनी है, कौन सी नहीं लेनी है। मैं आज आपको इसी विषय में बताने वाला हूं और समझाने वाला हूं। दोस्तों आप लोग देखते होंगे मैं डेली एक वीडियो डालता हूं, एक नई नई कंपनी की जानकारी देता हूं और बहुत सारे मेरे भाई लोग हैं जो कमेंट करते हैं, साहू जी आप गलत जानकारी दे रहे हो, साहू जी ये फेक वीडियो है, साहू जी आप झूठ बोल रहे हो। तो मेरे भाई <laughs> मैं झूठ नहीं बोलता हूं, मैं आपको वही जानकारी देता हूं जो जानकारी सही होती है। मैं आपको कोई गलत जानकारी नहीं देता हूं, क्योंकि आप लोग ऐसा क्यों बोलते हैं मुझे समझ में नहीं आ रहा है। आपको वैसा क्यों लग रहा है कि मैं झूठ बोलता हूं? आप वीडियो को पूरी तरह से देखते नहीं हैं, समझते नहीं हैं। ठीक है भाई, अगर मैं किसी वीडियो की जानकारी बता रहा हूं, किसी गाड़ी के बारे में आपको जानकारी दे रहा हूं, तो अगर आप मेरी वीडियो को देख लिए हैं, समझो कि मैं मायूरी के बारे में जानकारी दिया या खालसा के बारे में दिया या सारथी के बारे में दिया, तो आप ऐसा क्यों नहीं करते हैं कि मेरी वीडियो को <coughs> देखने के बाद दूसरे यूट्यूब चैनल की वीडियो भी देखें। आप कंपेयर करें ना, तो आपको मालूम चलेगा। अरे भाई यूट्यूब पर हजारों वीडियो डेली अपलोड होती हैं, हजारों यूट्यूबर वीडियो डालते हैं। जिस प्रकार से मैं जानकारी देता हूं उस प्रकार से दूसरे यूट्यूबर भी जानकारी देते हैं। तो आप उनकी वीडियो को देखकर अपना कंफ्यूजन दूर कर लिया करो ना मेरे दोस्त, मेरे ऊपर इल्जाम मत लगाया करो। मैं कोई गलत जानकारी नहीं देता हूं, बस आप मेरी वीडियो को स्किप कर कर देखते हैं और फिर बस खत्म कर देते हैं। अरे दूसरे की वीडियो देखो, यूट्यूब पर कुछ देर बिताओ, कुछ समय बिताओ, तो आपको सही जानकारी मिले ना मेरे भाई।
तो अपने कंफ्यूजन को दूर करने के लिए दूसरे के चैनल की वीडियो को भी देखते रहे, मिलाते रहे, कंपेयर करते रहे और इसके बाद में कमेंट करें सही और गलत की जानकारी निकाल कर। मेरे भाई अब मैं बता रहा हूं कि 2024 में आपको कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए और कौन सी गाड़ी बेस्ट रहेगी, कौन सी गाड़ी से आपको फायदा होगा और कौन सी गाड़ी लेने से आपको नुकसान होगा। सबसे पहली बात यह है कि आपको CNG या पेट्रोल गाड़ी आपको नहीं लेना है, नहीं लेना है, नहीं लेना है। मैं तीन बार बोल चुका कि नहीं लेना है। और क्यों नहीं लेना है? क्योंकि CNG का <coughs> रेट बढ़ते जा रहा है दिन प्रतिदिन, कमाई हो नहीं रही है, सवारी CNG वाली में ज़्यादा नहीं बैठ रही है मेरे भाई। मैं खुद अपनी आंखों से देख चुका हूं, सवारी नहीं बैठती है। तो आपको CNG की गाड़ी नहीं लेनी है। 2024 में आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल लेना है, electric auto, electric bike, electric Tata की मैजिक भी आ चुकी है जिसमें आप 8 से 10 सवारी बैठाकर चलेंगे। इलेक्ट्रिक बहुत सारी ऑटो आ चुकी हैं जिसमें आपको 8 सवारी, 10 सवारी, 6 सवारी, 4 सवारी और 3 सवारी की पासिंग मिल रही है इलेक्ट्रिक ऑटो। मैं ई रिक्शा की बात नहीं कर रहा हूं भाई, इलेक्ट्रिक ऑटो जिसमें आपको हाई स्पीड की ताकत मिलेगी। 45 से 60 तक इनकी हाई स्पीड रहती है। जितनी आपकी CNG वाली ऑटो में स्पीड रहती है इतनी ही स्पीड इन इलेक्ट्रिक ऑटो की है। तो बहुत सारी कंपनियों की गाड़ी आ चुकी है। अगर आपको कोई गाड़ी लेना है तो CNG गाड़ी को ना लें, इलेक्ट्रिक गाड़ी को लें। अब CNG गाड़ी भाई क्यों नहीं लेना है, चाहे वो किसी भी कंपनी की हो, XYZ कोई भी कंपनी हो सकती है, मैं किसी का आपको नाम नहीं बता रहा हूं। अब उसका मैं आपको नुकसान बताता हूं कि आपको क्यों नहीं लेना है और क्यों लेना है। अब मेरे को ये बताओ, पहले अगर आप कोई भी कंपनी की इलेक्ट्रिक auto rickshaw लेंगे, अभी तो बहुत सारी गाड़ियां आ चुकी हैं जो 200 किलोमीटर का आपको रेंज दे रही है। 200 किलोमीटर 4 घंटे में चार्ज करने के बाद 4 सवारी 5 सवारी लेकर आप 200 से 180 किलोमीटर चलाएंगे। अगर आप 180 किलोमीटर चलाएंगे तो आपको कितनी इनकम होगी? लगभग 1000 से 1200 रुपये, 1500 रुपये तक इनकम हो सकती है और होती है, लोग बाग कमा भी रहे हैं। लेकिन आप CNG वाली अगर 180 किलोमीटर चलाएंगे तो आपको 500 रुपये का नेट उसको ईंधन डलवाने के लिए पैसा रखना पड़ेगा। उसकी जो गैस है, डीजल, पेट्रोल, जो भी गाड़ी होगी आपको डलवाना पड़ेगा।
इसके बाद में उसमें अलग से मेंटेनेंस है, ऑयल है, क्लच प्लेट है, प्रेशर प्लेट है, इंजन है, पंप है, नोजल है, गियर बॉक्स है, बहुत सारा दुनिया भरे का उसमें मेंटेनेंस निकलता है डीजल पेट्रोल CNG वाली में। लेकिन इलेक्ट्रिक आप टेंशन फ्री रहेंगे, जीरो मेंटेनेंस है। तो अगर आप 180 किलोमीटर दोनों गाड़ियों को चलाएंगे तो आपको बारह सौ रुपये की इनकम होगी इलेक्ट्रिक ऑटो में। लेकिन CNG ऑटो में अगर बारह सौ की इनकम आप करोगे तो आपको छः सौ रुपये तो मेंटेनेंस में जाएगा। छः सौ रुपये रोज के हिसाब से महीने का हो गया अठारह हज़ार रुपये। अठारह हज़ार रुपये भाई आपका फालतू उड़ रहा है, धुएं में उड़ रहा है, जिसका कोई मतलब नहीं है, किसी के काम नहीं आ रहा है। ऊपर से हमारा वातावरण वायु प्रदूषण भी हो रहा है। तो हमें अपने देश को बचाने में अपना योगदान देना है और डीजल CNG वाली गाड़ियों को छोड़ना है और पेट्रोल गाड़ियों को भी छोड़ना है। हमें इलेक्ट्रिक auto rickshaw अपनाना है, चाहे वो किसी भी कंपनी की हो। आप हजार रुपया भी कमाएंगे तो आपका पूरा पैसा बचने वाला है मेरे भाई, पूरा पैसा। और कीमत भी बहुत कम हो चुकी है। कंपनी कंपटीशन में गाड़ियों की अच्छी फैसिलिटी, अच्छे फीचर, अच्छी रेंज, फास्ट चार्जिंग, ज़्यादा वारंटी, ज़्यादा मजबूत गाड़ी, नए नए फीचर, जीपीएस, ब्लूटूथ, कैमरा के साथ में गाड़ियां आ चुकी हैं। आप ऐसी गाड़ियों को ले और जो भी आपका ईंधन में जल रहा है पैसा CNG वाली में, वो पैसा बचाकर आप अपनी गाड़ी में, अपनी गाड़ी की जो किस्त है वो भर सकते हैं। अठारह हज़ार रुपये महीने अगर आपकी किस्त आए, डीजल का पैसा आपका जो बचेगा धुएं में उड़ने वाला, वो पैसे <coughs> आप दस हज़ार महीने की किस्त अगर बनवा रहे हैं तब भी आपका आठ हज़ार आपका ड्राइविंग के लिए बच रहा है। तो भाई बहुत फायदा है इलेक्ट्रिक गाड़ी में। मैं आप सभी से निवेदन करता हूं, हाथ जोड़कर विनती करता हूं कि अगर पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें, ताकि हम इसी प्रकार से आपके लिए अच्छी अच्छी जानकारी वाली वीडियो बनाते रहें और आपको मिलती रहे। जब इस वीडियो को आप ज़्यादा लोगों तक शेयर करेंगे तो लोगों को एक सही जानकारी मिलेगी। और 2024 में कौन सी बेस्ट इलेक्ट्रिक ऑटो है, एक तारीख को इसकी वीडियो आएगी और आप उस वीडियो को देखकर आपको कौन सी गाड़ी लेना है आप खरीद सकते हैं और ले सकते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रिक गाड़ी में ही सबसे अच्छा फायदा है, बेनिफिट है, ना कोई धुआं है, प्रदूषण है, कोई दिक्कत नहीं है और जीरो मेंटेनेंस वाली गाड़ी है। आप बस एक बार लेंगे, तीन साल की आपको वारंटी मिलती है, किसी किसी कंपनी की पाँच साल की वारंटी मिलती है और आप बहुत ज़्यादा खुश महसूस करेंगे और कमाई भी करेंगे। तो मित्रों, मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी। तो इसी के साथ वीडियो करते हैं ख़त्म, मिलेंगे फिर अगली वीडियो में नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।